नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं अपने से ताज़े वीडियो में। दोस्तों, ये जो आप औषधि देख रहे हैं ना, ये एक नहीं अनेक बीमारियों को जड़ से ख़त्म करने का चमत्कारी गुण रखती है। तो देख लीजिए, पहचान लीजिएगा, यह औषधि बरसात के सीजन में जंगलों में अपने आप ही उग जाया करती है। जी हाँ दोस्तों, इस औषधि का नाम है भुई सरपुंखा। तो आज हम भुई सरपुंखा के फ़ायदे के बारे में ही जानेंगे, बात करेंगे। इस अगर औषधि के पत्तों को तोड़ेंगे, पकड़ करके दोनों हाथों से खींचेंगे तो यह पत्ता बिल्कुल वैसा ही टूटता है जैसे कि सर्पगंधा का टूटता है। लेकिन लेकिन ये सर्पगंधा ऊपर को ना जा करके ज़मीन में फैल करके चलता है और जो बड़ा सर्पंखा होता है वो झाड़ीनुमा हो जाता है। तो यह सर्पंखा इतना ज़बरदस्त है कि अगर आप इसका प्रयोग करेंगे तो अनेक बीमारियों को जड़ से ख़त्म कर देगा। जैसे कि शरीर के चर्म रोग, दाद खाज खुजली का यह जानी दुश्मन माना जाता है। अगर दाद खाज खुजली की समस्या है तो आप इस औषधि की जड़ को चंदन की भांति पीस करके अपने चर्म रोग पर लगाते हैं तो ऐसा करने से दाद खाज खुजली खत्म हो जाती है। इसका दूसरा प्रयोग है, वह है सर्पदंश पर। जो और प्रजाति के सर्प होते हैं, अगर सर्प ने काट लिया जिस कारण से पैर या हाथ या शरीर का कोई भी अंग बहुत ज़्यादा सूजन आ गई है, तो इसको पानी में उबाल उबाल करके पेस्ट बना करके अगर चढ़ाते हैं तो यह फाइलेरिया की सूजन और सर्प काटे में जो सूजन हो जाती है उसको यह दूर कर देता है। तीसरा प्रयोग है बिच्छू दंश के दूर करने के लिए। अगर आपको बिच्छू ने डंक मार दिया है और जहर चढ़ता ही जाता है, तब इस औषधि की जड़ को उखाड़ करके और मुँह में दबा करके चबाएंगे तो चबाने से आपका बिच्छू का डंक, बिच्छू का जहर दूर हो जाता है। तो देखा दोस्तों, यह चर्म रोगों में, दाद खाज खुजली में, फाइलेरिया में, बिच्छू दंश और सर्पदंश में कैसे असर करता है। इसके साथ ही साथ आप इसका प्रयोग करके अपने बॉडी को मेंटेन कर सकते हैं, निरोग बन सकते हैं और रोगों से दूर हो सकते हैं। यह हृदय, फेफड़े, लीवर और किडनी को स्वस्थ रखता है। इसके लिए आप क्या करेंगे, एक नुस्खा बता देता हूँ, इतना ज़बरदस्त नुस्खा होगा कि वह रामबाण की तरह काम करेगा। आपको लेना है दस ग्राम भुई सरफुंका, दस ग्राम लेना ये भुई सरफुंका, पाँच ग्राम लेना है गोखरू, पाँच ग्राम लेना अर्जुन की छाल और आप पाँच ग्राम लेना पुनर्नवा। इन सभी औषधियों को मेरे बताए अनुसार बराबर मात्रा में जो मैंने बता रखी हैं लेकर के आप कूट ले, पीस ले और कपड़े से छान करके चूरन तैयार कर ले। इस चूरन को अगर आप पुनर्नवा के रस के साथ सेवन करते हैं तो यह आपके एड़ी से लेकर चोटी तक, यानी कि हृदय, फेफड़े, लीवर और किडनी को स्वस्थ रखता है। साथ ही साथ इसकी ये जो फलियां देख रहे हैं, ये आपके आंतों को साफ करती हैं। जिन्हें ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन रहता है, जिन्हें ज़्यादा कब्जे की शिकायत रहती है, वे पकी हुई फलियों को ले लें और इसके बीज निकाल लें। साथ में आप कसौंदी के बीज, इन दोनों को बीजों को ले लें, यानी कि 10 ग्राम भूई पुनर्नवा के बीज, 10 ग्राम कसौंदी के बीज, दोनों बीजों को लेकर के पीस करके चूर्ण तैयार कर ले। खाना खाने के बाद आधी चम्मच गुनगुने जल के साथ सुबह और खाना खाने के बाद आधी चम्मच गुनगुने जल के साथ अगर शाम को सेवन करते हैं तो यह कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्जियत को भयंकर से भयंकर जिनको कब्ज हो जाता है उस कब्जों को दूर करती है। साथ ही साथ यह बवासीर पाल्स की रामबाण औषधि मानी जाती है। जी हाँ दोस्तों, इसका चूर्ण जो मैंने बताया इनके बीजों का अगर चूर्ण से प्रयोग करते हैं गुनगुने जल के साथ तो ये आपके बवासीर, खूनी और बादी में भी रामबाण की तरह काम करता है। इसके साथ ही साथ इसके ढेरों फायदे हैं जो आने वाले वीडियो में आपको बताऊंगा। तो वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि आने वाले समय में मैं जो वीडियो डालूँ उसकी जानकारी आप तक पहुँच सके। धन्यवाद।